सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग यार? I hope सब लोग बहुत ही परफेक्ट होंगे। और जैसा कि आपने आप लोगों ने देखा अभी BHEL का नोटिफिकेशन आउट हुआ है और इस बार BHEL ने एक अच्छा आप लोगों के लिए गिफ्ट दिया है to all those students who are in the last year, मतलब those who are in the final year और जो लोग अपने लास्ट सेमेस्टर में हैं इस बार एग्जाम देने वाले हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप अभी से प्रिपेयर कर सकते हो, या फिर मैं हमेशा से बोलते हुए आया हूं कि आप पहले से प्रिपेयर रहिए कि कोई भी पीएसयू का अगर एग्जाम होगा तो आप, आपको almost one to one and half month ही देगा वो प्रिपेयर करने के लिए। तो जैसे कि BHEL के नोटिफिकेशन में बोला गया है, आप लोगों के पास फिर से वही एक सेम सिनेरियो आया कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट एलिजिबल है और क्या सिलेबस होने वाला है, क्या एग्जाम पैटर्न होने वाला है, वो हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए आइए देखते हैं कि BHEL के लिए क्या एग्जाम पैटर्न होने वाला है। पहले एग्जाम पैटर्न को देखेंगे, फिर हम सिलेबस को देखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो पहले हम एग्जाम पैटर्न को देखेंगे और फिर हम सिलेबस को देखना स्टार्ट करेंगे। तो आइए जरा यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे जब मैं आपसे बात कर रहा हूं किसके बारे में, तो that is recruitment of engineering executive trainee 2022, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो अगर आप यहाँ पे बहुत ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे BHEL examination of engineering executive 22 position shall be objective type computer based examination, ठीक है। तो आपको बोला गया है क्या, पहली बात जो आपको समझ में आई है कि ये एक सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। पहला ये सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जिसका ड्यूरेशन 2.5 आवर्स या 150 मिनट के लिए होने वाला है। इसका ड्यूरेशन कितना होने वाला है, तो इसका ड्यूरेशन 150 मिनट्स का होने वाला है। तो 150 मिनट का आपका ये पूरा प्लान रहेगा, तो 150 मिनट में आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। 150 मिनट में आपको पूरा पेपर सॉल्व करना होगा, ठीक है सर। ये बात तो हमारे समझ में आ गई। मैंने बोला यहां से अगर मैं नेक्स्ट आपसे बात करता हूं तो इसको अगर सेक्शन के डिस्क्रिप्शन की बात करता हूं कि क्या क्या एग्जाम पैटर्न में देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे सेक्शन वन जो है that is question on the subject, that is जिस भी ब्रांच के आप हैं, जैसे सिविल हो सकता है, मैकेनिकल हो सकता है, आईटी हो सकता है, इलेक्ट्रिकल हो सकता है, केमिकल, मेटलर्जी, फाइनेंस और एचआर। तो ये आपका जो भी डोमेन है, जो भी आपका डोमेन है, जैसे सिविल, मैकेनिकल, इंजीनियरिंग डोमेन, वहां से सेक्शन वन क्रिएट होगा। और जिसके लिए उन्होंने बोला कि मार्क्स पर क्वेश्चन, एक नंबर पर क्वेश्चन पूछा जाएगा और ऐसे 120 क्वेश्चन आप लोगों के लिए रहेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है जो 50% वेटेज है वो कहां से पूछा गया है, 50% वेटेज आपके टेक्निकल से पूछा गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं सेक्शन टू, तो सेक्शन टू में आपसे रीजनिंग पूछी जाएगी, सेक्शन थ्री में आपको जनरल नॉलेज पूछा जाएगा और सेक्शन फोर में आपसे जनरल इंग्लिश पूछी जाएगी। इंग्लिश जो आने वाली है वो 50 मार्क्स की आने वाली है, रीजनिंग जो आने वाला है वो 50 मार्क्स का आने वाला है और जनरल नॉलेज जो आने वाला है वो 20 मार्क्स का आने वाला है। इसका मतलब ये टोटल मिला के वापस 120 मार्क्स हो गए, तो ये भी 50% आपको देखने को मिलेगा। तो 50% आपका टेक्निकल देखा जाएगा और 50% आपका क्या देखा जाएगा, नॉन टेक्निकल देखा जाएगा, ठीक है सर। ये बात तो समझ में आई। तो मैंने बोला यहां पे देखोगे अगर तो 240 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, वन मार्क्स के रहेंगे ये 240 क्वेश्चंस आप लोगों के लिए, ठीक है। वन मार्क्स के रहेंगे ये 240 क्वेश्चंस आप लोगों के लिए और 240 मार्क्स का पेपर होगा, टोटल 240 मार्क्स का आपको पेपर ये देखने को मिलेगा।
यहाँ there shall be four option for each question, आपको एम एमसीक्यू रहेगा ये, और एमसीक्यू में आपको बोला है नेगेटिव मार्किंग रहेगी कि नहीं, तो देखिए जरा negative marking of one fourth of the marks, मतलब जो भी आप लोगों को मार्क्स प्रोवाइड कर करे गए हैं, जैसे आपको बोला है कि हर एक क्वेश्चन पेपर का एक, हर एक क्वेश्चन का एक मार्क रहेगा, तो वन फोर्थ बोलेंगे तो 0.25 आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा, तो नेगेटिव मार्किंग भी आपकी होने वाली है, ठीक है। तो इसके थ्रू अब यहाँ पे यह भी बोला गया है कि जो आपका नंबर ऑफ कैंडिडेट्स रहेंगे वो रेशियो वन इस टू फाइव होने वाला है, एक सीट पे पांच लोगों को बुलाया जाएगा। अगर आपकी टोटल अगर आप देखोगे तो अराउंड 120 सीट्स है, तो 120 इंटू फाइव तो ऑलमोस्ट 600 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो वो किस पे बेस्ड रहेगा, सीबीटी पे बेस्ड रहेगा, और ये एग्जाम पैटर्न आपको वहां पे देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर इस एग्जाम पैटर्न को आप बहुत अच्छे से जानते हो, एचपीसीएल जैसा ही एग्जाम पैटर्न है, आप जरूर से जरूर इसको निकाल सकते हो, ठीक है। ठीक है सर, ये बात तो हमारे समझ में आ गई। मैंने बोला सेकंड, अगर मैं यहां से बात करता हूं कि सिलेबस को ब्रीफ में बताइए सर, जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम पैटर्न बताया कि 50% टेक्निकल, 50% नॉन टेक्निकल, 120 क्वेश्चन टेक्निकल से और 50 क्वेश्चन रीजनिंग से, 20 क्वेश्चन इंग्लिश से और 20 क्वेश्चन जनरल नॉलेज से और 50 क्वेश्चन आपको रीजनिंग से देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए आइए यहाँ पे बात करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखा section one question based on subject, subject पे बेस्ड क्वेश्चन जो है civil, mechanical, IT, electrical, chemical और मेटलर्जी के लिए उन्होंने बोला subject question shall be as per ICTE model curriculum और UG degree courses in engineering and technology, ठीक है। तो जो आपके लिए गेट का सिलेबस है वही सिलेबस आपको यहां पे देखने को मिलेगा, इंजीनियरिंग डिग्री में जो आपका सिलेबस रहता है वही सिलेबस आपको यहां पे देखने को मिलेगा, ठीक है। ठीक सर, मैंने बोला यहां पर रीजनिंग के लिए अगर आपसे बात करी गई टेस्ट ऑन रीजनिंग, तो रीजनिंग के लिए आपको numerical abilities such as number system आना चाहिए, आपको डेसिमल्स आना चाहिए, फ्रैक्शंस आना चाहिए, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स आना चाहिए, परसेंटेज की बात हुई, रेशियो एंड प्रोपोर्शन की बात हुई, basic algebraic identities of school algebra factor, height and distance, AP, GP, series, reasoning ability such as analogies, similarity and differences, ऐसे करके आप देख सकते हो रीजनिंग का पूरा सिलेबस आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है। सिमिलरली अगर मैं नेक्स्ट बात करूंगा तो आपसे जनरल नॉलेज पूछा जाएगा। अगर इस जनरल नॉलेज की बात करोगे तो इसमें क्या है, एवरीडे साइंस जो कि 20 मार्क्स का आएगा आपका जनरल नॉलेज, जिसमें आपसे everyday science, sports, Indian culture, Indian history, Indian national movement, ठीक है, world and Indian geography, natural resources, Indian economy, Indian polity, Indian constitution, Indian national and international current affairs, environment India और trade and commerce, basic information ICT जिसको बोला जाता है। तो ये आप लोगों के लिए जनरल नॉलेज। और यहाँ पे कुछ बेसिक बेसिक इंग्लिश के लिए आपको दे रखा है verbs, pronouns, synonyms, antonyms, misspelled word, wrong uses of word, idioms, phrase phrases, तो ये सारी चीजें आपसे देखने को मिलेगी। तो ये मैंने जो आपको बताया ये कुछ होने वाला है, आपका सिलेबस होने वाला है और इसी का एग्जाम पैटर्न भी आपने देखा जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। तो मैं आप, आपके लिए जल्दी से जल्दी नेक्स्ट सेशन लेके आऊंगा जिसमें मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं कि कट ऑफ क्या गया होगा, <coughs> क्योंकि ठीक है, क्योंकि जैसा कि आपने देखा 240 क्वेश्चंस पूरे पूछे गए। अब इस 240 क्वेश्चंस में आप लोगों को यह समझ में आता है कि ढाई घंटे दिया हुआ है, मतलब 150 मिनट्स में 240 क्वेश्चन पूछे गए। इसका मतलब आपके पास जरूर से जरूर वन लाइनर क्वेश्चन पूछे गए होंगे, क्योंकि अगर कोई भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ऑब्वियसली टाइम ज्यादा दिया जाएगा उस एग्जाम में, जैसे कि गेट एग्जामिनेशन। तो आप तैयार रहिए वन लाइनर्स के लिए। और ये जो exam date है, आपने बिल्कुल देखा होगा कि thirtieth October is the tentative exam date, तो आपके पास डेढ़ महीने के आसपास अवेलेबल है। तो क्या इसमें प्रिपरेशन की जाती है, ये सारी क्या प्रिपरेशन की जा सकती है इस एग्जाम के लिए, क्या आप आ, कितने एफर्ट्स के साथ इसको निकाल सकते हैं, ये सारी बात करेंगे हम लोग इसी चैनल पे gate adda247 पे। तो मेक श्योर हर एक नोटिफिकेशन को, हर एक बात को बहुत ध्यान से सुनिए। We are always with you and we are trying our best to give you the best content and best information before anyone else. ठीक है, तो thank you guys, thank you so much and love you all. मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में, जिससे मैं आप सब लोगों को यह बता रहा हूं कि कट ऑफ क्या क्या हो सकता है। Till then bye bye, thank you so much.